नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों जैसा कि पता है आपको कि आज का जो मैच है वो खेला जाएगा चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच में। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के बारे में, ठीक है। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, एक वीडियो जो है मैं ऑलरेडी इस मैच का अपलोड कर चुका हूँ। उस वीडियो में मैंने आपको इस मैच की पूरी कुंडली बता दी थी, सारे स्टेट्स और सारे एनालिसिस उस वीडियो में मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इस वीडियो का सिर्फ एक पर्पज है और वो ये जानना है कि यार आप किस तरीके से आप इस मैच में ग्रैंड लीग में अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हो, ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक ला सकते हो और ग्रैंड लीग में अच्छा अमाउंट विन कर सकते हो। लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग में अच्छी परफॉर्मेंस करने के लिए आगे मैं आपको टीम तो बना के दिखाऊंगा, चिंता मत करो, लेकिन वो टीम आपको अच्छे से समझने के लिए इस मैच के सारे स्टेट्स और सारे एनालिसिस जो आपको पता होने चाहिए। तो देखो अगर किसी को नहीं पता कोई बात नहीं, मैंने आपको कवर कर रखा है। मैंने एक वीडियो जैसा कि आपको बताया सुबह ही अपलोड कर दिया था इस मैच का, जिसमें इस मैच की पूरी कुंडली मैंने खोल दी थी। तो सबसे पहले आप जाके वो वाला वीडियो देख लो, अगर वो देख लिया तो आपको इस मैच की पूरी कुंडली पता चल जाएगी, सारे स्टेट्स आपको पता लग जाएंगे। फिर आगे मैं आपको जो भी टीम बना के दिखाने वाला हूँ वो सारी की सारी अच्छे से समझ में आएंगी, आप खुद भी टीम मॉडिफाई कर पाओगे और इस मैच में अच्छे से अच्छी रैंक ला पाओगे। साथ ही साथ दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि यार अपने हर दिन आईपीएल के मैच कवर हो रहे हैं। अभी तक मैं आपको सही सही बताऊं तो आईपीएल में अपने चैनल ने ज़्यादा भी नहीं ना तो 65 लाख, पैंसठ लाख से भी ज़्यादा की विनिंग अपने चैनल पे हमने करवा दी है। और इस बात का जो प्रूफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, जिसने भी अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो फटाफट से सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को जरूर दबा ले, क्योंकि देखो साढ़े तीन लाख से भी ज़्यादा लोग हमसे जुड़ चुके हैं। इन्होंने भरोसा दिखाया है तो आप भी दिखा सकते हो। इनकी विनिंग हो रही है, आपकी भी विनिंग मैं करवा दूंगा, आपका भी प्रॉफिट करवा दूंगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ और उसके बाद जितने भी अपडेट मैं आप लोगों के लिए पोस्ट करूं, जैसे कि मान लो कोई वीडियो अपलोड किया या फिर कोई और न्यूज़ आपके लिए पोस्ट की, तो उन सभी चीज़ों से आपको अप टू डेट रहना है। आपका प्रॉफिट मैं करवा दूंगा, उसकी चिंता मत करो। बात करते हैं दोस्तों देखो हम अपनी टीम के बारे में, लेकिन एक चीज़ जो मोस्ट ऑफ the लोग आप में से गलती करते हैं उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि यार इस वीडियो में मैं आपको कम से कम भी पंद्रह या फिर बीस ग्रैंड लीग की टीम डिफरेंट डिफरेंट टीम बना के दिखाने वाला हूँ। अब आप लोगों को क्या नहीं करना उसके ऊपर फोकस करना, आपको ये सारी की सारी टीम कॉपी नहीं करनी है, ठीक है। पहली बात कॉपी नहीं करनी है और सेम टीम से आपको अपनी ग्रैंड लीग ज्वाइन नहीं कर लेनी है, क्योंकि अभी तक देखो इस मैच का टॉस नहीं हुआ है और जब तक मैच का टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है। बेंगलुरु की टीम की तरफ से भी अपडेट आएगी, चेन्नई की टीम की तरफ से भी अपडेट आएगी। टॉस होने के बाद दोस्तों अपने को पता लगेगा कि कौन सी टीम पहले बैटिंग करी है, कौन सी टीम पहले बॉलिंग करी है। टॉस होने के बाद अपने पास फाइनल प्लेइंग इलेवन आएगी और फाइनल Pitch Report अपने पास आएगी। अब दोस्तों इतनी सारी जब अपडेट अपने पास आएंगी ना तो उनकी वजह से अपनी टीम्स में भी बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। और दोस्तों अपनी टीम में यार जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट होंगे, वो आपको बताए जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल Fantasy Support पर। यहाँ पर आपको ज्वाइन जरूर हो जाना है। यहाँ पर आपको जो है विनिंग स्क्रीनशॉट प्रूफ वगैरह देखोगे आप, जब आपको पता लगेगा कि जेन्युइन कितना है अपना चैनल, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे लोग प्रॉफिट कमा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं डालता भी हूँ, तो यहाँ पर देखो लोग ऑलरेडी जुड़ रखे हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपको जुड़ जाना है। टेलीग्राम चैनल की जो ज्वाइनिंग लिंक है दोस्तों मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, ज्वाइनिंग एकदम फ्री है, ज्वाइनिंग का आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा, ये बात मैं आपको बोल रहा हूँ, कभी भी नहीं लगेगा। बस आपको आना है, जुड़ना है और एक्टिव रहना है। मेन चीज़ है, एक्टिव रहोगे तो फिर आपका प्रॉफिट रेगुलरली होता रहेगा। बहुत सारे लोग एक्टिव रहते हैं, उनका प्रॉफिट मैं रेगुलर करवा रहा हूँ एकदम फ्री में, ठीक है। तो टॉस के बाद अपनी final team, final changes, final updates, final pitch report वगैरह जो भी चीज़ आएगी वो सारी के साथ आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर शेयर की जाएगी। जिसने ज्वाइन नहीं किया हो उसको फटाफट से ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों बात करते हैं देखो हम सबसे पहले Players के बारे में। तो विकेट कीपर सेक्शन में अपने पास दिनेश कार्तिक, महेंद्र सिंह धोनी और अनुज रावत, ये तीन ऑप्शन है। बैटिंग सेक्शन में आप आओगे तो Virat Kohli, Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Ambati Rayudu, Ruturaj Gaikwad, Robi Uthappa और नीचे से शिवम दुबे का भी ऑप्शन है, ठीक है। ये सारे आपको बैटिंग सेक्शन से ऑप्शन है। ऑलराउंडर सेक्शन की अगर हम देखेंगे तो मोइन अली, रविंद्र जडेजा, वानिंदु हसरंगा, ड्वेन प्रिटोरियस भी आपको आज के इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। ये बात मैंने आपको जब सुबह वाला वीडियो बनाया था तो उसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि क्या क्या हो सकता है, ठीक है। डेविड विली आपको खेलते हुए दिख जाएंगे ऑफकोर्स, और नीचे से शहबाज अहमद। और बॉलिंग सेक्शन में आते हैं दोस्तों ड्वेन ब्रावो हैं, हर्षल पटेल आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। क्यों नहीं दिखेंगे, क्या सीन रहेगा उसके बारे में मैंने आपको सुबह वाले वीडियो में बता दिया था। इसीलिए बोल रहा हूँ भाई कि जिसने वो वीडियो नहीं देखा वो जाके देख लेना, आपको इस मैच की पूरी जानकारी, एक बंदे को जितनी पॉसिबल जानकारी हो सकती है वो सारी की सारी आपको भी हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे से आपको एडम मिलन के भी खेलने के थोड़े बहुत चांस है। उसके बाद क्रिस जॉर्डन हो गए, मोहम्मद सिराज हो गए, तीक्षणा के चांसेस कम है, सिद्धार्थ कोला आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। और फिर उसके नीचे से आपके पास मुकेश चौधरी का ऑप्शन है, आकाशदीप का ऑप्शन है, ठीक है। तो ये जितने प्लेयर मैंने आपको बताए आज के इस मैच में आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो ये है कि चलो मैं आपको करके दिखाता हूँ प्रैक्टिकल। आप एक अपनी टीम बना के बताओ इस यहाँ पर, ठीक है। टीम आप बनाने जाओगे तो आपको आएगा क्रेडिट का प्रॉब्लम, ठीक है। एक मैं नॉर्मल अपनी टीम बना रहा हूँ जिसमें मैं अपने सभी प्लेयर्स को रखना चाहता हूँ। ये लो भाई, ये देखो टेन प्लेयर मैंने सेलेक्ट किए और एक प्लेयर मैं अपनी टीम में अब सेलेक्ट नहीं कर पा रहा क्योंकि मेरे पास आ गया क्रेडिट का प्रॉब्लम। अब देखो क्रेडिट का प्रॉब्लम आ गया, कोई बात नहीं, अपने को किसी ना किसी एक या दो बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा और इतना रिस्क हम ग्रैंड लीग की टीम बनाते टाइम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और अभी हम लेंगे भी। लेकिन अगर आप में से कुछ लोग स्मॉल लीग खेलते हैं, हेड टू हेड वगैरह खेलते हैं, तो उनके लिए क्या बात है, उनको देखो चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसका जो सोल्यूशन है ना वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर टॉस के टाइम पे प्रोवाइड करवा दूंगा, जाके ज्वाइन हो जाना, आपको बहुत सारे बेनिफिट टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों देखो मैं आपके लिए यार दिन के दो दो वीडियोस ला रहा हूँ, आपको फ्री में टीम प्रोवाइड करवा रहा हूँ और इतने सालों से आपका एकदम फ्री में मैं प्रॉफिट करवा रहा हूँ फैंटेसी क्रिकेट में। तो देखो यार थोड़ा सा सपोर्ट आप करोगे तो मेरे को भी मजा आएगा। जिसने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो एक लाइक आपको जरूर करना है, ठीक है। इस वीडियो पर पाँच हज़ार लाइक्स का लाइक टारगेट मैं आपके लिए सेट कर रहा हूँ, पाँच हज़ार लाइक्स कंप्लीट कर दो और मैं कभी नहीं तो कुछ मांगा हूँ, नहीं कभी कुछ मांगूंगा, ठीक है। तो जिसने भी लाइक नहीं किया हो एक सेकंड लगेगा, कोई भी पैसे नहीं लगेंगे, फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना मेरे भाई। बात करते हैं हम अपनी टीम के बारे में। तो दोस्तों अब देखो अपनी पहली टीम में बनाने जा रहा हूँ, उसमें मैं क्या करूंगा, एक नॉर्मल टीम बनाऊंगा, जो अभी अभी बनाई थी ना वही बना लेता हूँ। चलो ये लो नॉर्मल टीम जिसमें मैंने Virat Kohli, Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Ruturaj Gaikwad, Uthappa को रख लिया। ऑलराउंडर सेक्शन से मोइन अली और रविंद्र जडेजा को रख लिया। बॉलिंग सेक्शन से डीजे ब्रावो को रख लिया, क्रिस जॉर्डन को रख लिया। अब देखो मेरे को एक प्लेयर और सेलेक्ट करना है अपनी टीम में, लेकिन वो तो मैं कर ही नहीं सकता, तो स्मॉल लीग की टीम तो यहाँ पर बनेगी नहीं, हटाओ। अब आती है बात ग्रैंड लीग की कि ग्रैंड लीग में हम बना सकते हैं कौन कौन से प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हैं, किस किस प्लेयर को पिक कर सकते हैं, उसके ऊपर फोकस करो। सबसे पहले मैं अपनी टीम से ड्रॉप करूंगा ग्लेन मैक्सवेल को। क्यों करूंगा उसका रीजन सुबह वाले वीडियो में मैंने आपको बेधड़ाके से बताया था, तो जिसने नहीं देखा वो जाके देखना भाई, आपका काफ़ी ज़्यादा जो है प्रॉफिट हो जाएगा उस वीडियो से, ध्यान रखना, ठीक है। तो ग्लेन मैक्सवेल को सबसे पहले तो मैं ड्रॉप करूंगा क्योंकि सीएसके के कुछ बॉलर्स के सामने ये बंदा स्ट्रगल करता है, चलो हटा दिया, ठीक है। और किस प्लेयर को ड्रॉप करूँ, पहले तो ये देखो कि अभी आप क्रेडिट मैनेज कर सकते हो क्या, मैं अभी भी क्रेडिट मैनेज नहीं कर सकता। ले कि मैं दुबे को रख लिया तो यहाँ से आगे फिर नीचे से मेरे को आकाशदीप को अपनी टीम में रखना पड़ेगा। चलो अच्छा है, आकाशदीप बहुत अच्छे बॉलर है, कोई बात नहीं है, रेगुलर अपनी टीम के लिए विकेट निकाले और मेडन ओवर भी किया था शायद पिछले मैच में, तो अच्छे बॉलर हैं, ठीक है। पहली टीम आपकी ये मैं मान लेता हूँ क्या, इस टीम में और क्या चेंजेस कर सकते हो। देखो टीम नंबर वन आपकी बन चुकी है आपकी आंखों के सामने। इसमें दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर मैं आपको चॉइसेस बताऊं तो विराट कोहली एक अच्छी चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। उसके अलावा दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ पर यार इतना भरोसा दिखाए तो ये भी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस हो जाते हैं। मोइन अली आपके लिए एक अच्छी चॉइस हो जाते हैं, फाफ डु प्लेसी एक अच्छी चॉइस हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो चार प्लेयर आपको दिख रहे हैं ये आपके लिए इन ग्यारह प्लेयर में कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइसेस हैं। अब आपको करना क्या है, कैप्टन वाइस कैप्टन तो कि नहीं दो को ही बना पाओगे, मैं बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहली टीम में आपने क्या किया, इसको कैप्टन बनाया, इसको वाइस कैप्टन बनाया, एक टीम बन चुकी है। उसके बाद दूसरी टीम के लिए आपने क्या किया कि इनमें से किसी ना किसी प्लेयर को ड्रॉप किया और कोई दूसरा प्लेयर उठाया। लेट से कि हमने ऋतुराज गायकवाड़ को ड्रॉप कर दिया क्योंकि गायकवाड़ अभी अच्छी फॉर्म में नहीं है और हमने एक टीम में ऑलरेडी वाइस कैप्टन बना दिया है, तो अब नेक्स्ट टीम से हम इसे ड्रॉप कर सकते हैं, ऐसा अपन कर सकते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ को ड्रॉप करते ही दोस्तों आप देखो मैंने एक सीएसके का बैट्समैन अपनी टीम से ड्रॉप कर दिया, तो मेरे पास आरसीबी का एक बॉलर होना चाहिए जो कि इनका विकेट निकाल सकें, सबसे पहली बात। और इनका विकेट देखो हसरंगा निकाल सकते हैं, वैली निकाल सकते हैं। मैं सबसे पहले हसरंगा को रख लेता हूँ जो कि एक काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है और रिसेंटली अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो एक चेंज ये हो गया। अब इसमें आपको कैप्टन वाइस कैप्टन वापस चेंज करना है, जैसे कि मान लो इस बार ये कर दिया कैप्टन, ये कर दिया वाइस कैप्टन, ये हो गया आपकी दूसरी टीम तैयार। तीसरी टीम के लिए आपको क्या करना है, वापस किसी ना किसी प्लेयर को ड्रॉप करके किसी ना किसी दूसरे प्लेयर को उठाना है। जैसे कि मैंने आपको बोला था एक चीज सुबह वाले वीडियो में कि भाई वानिंदु हसरंगा जो है वो लेफ्ट हैंड बैट्समैन के अगेंस्ट अच्छी बॉलिंग नहीं करते हैं, तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन जब चेन्नई के पास हैं तो फिर भाई वानिंदु हसरंगा को भी हम एक आधी टीम से ड्रॉप कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। और इनकी जगह उठाएं किसे, हम किसी एक एक्स्ट्रा बॉलर को उठा सकते हैं। लेट्स से कि बॉलर में आपके पास सिराज का एक ठीक ठाक चॉइस है, लेकिन वो अभी ठुक रहे हैं, तो इनके बारे में बाद में बात कर लेंगे। प्रीटोरियस को अपन उठा सकते हैं जो कि आज के इस मैच में खेल सकते हैं और रिसेंटली जो दो मैच खेले उनमें चार विकेट अपनी टीम के नाम किया है, मतलब कि अच्छी बॉलिंग की है। या फिर आप और चेंज क्या कर सकते हो कि यहाँ से आकाशदीप को अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो, यहाँ से प्रीटोरियस को भी मान लो ड्रॉप किया और फिर यहाँ से आगे किसी और बॉलर को अपनी टीम में पिक कर लिया। लेट सकिए आपके पास अरे देखो सिद्धार्थ कौल को तो उठाने का चांस मेरा कम है, यहाँ से इनको पिक कर लिया, इनको पिक कर लिया, ये हो गई अपनी टीम नंबर टू या थ्री जो भी है, है ना। इसमें भी कैप्टन वाइस कैप्टन आप मैनेज कर लेना, एक बार रविंद्र जडेजा को भी इंक्लूड कर लेना कैप्टन वाइस कैप्टन में, ठीक है। ये आप कर सकते हो। आपकी I think कि तीन टीम तैयार ऑलरेडी हो चुकी हैं। अच्छा दोस्तों आगे मैं आपको जो भी टीम बना के दिखा रहा हूँ ना, जो भी कॉम्बिनेशन बना के दिखा रहा हूँ, इनका आप यूज कर सकते हो माई इलेवन सर्कल पर ग्रैंड लीग खेलने के लिए। आपको पता है माई इलेवन सर्कल जो है India first prize grand league में प्रोवाइड करवाती है, तो उसका आप फायदा उठा सकते हो, ठीक है। माई इलेवन सर्कल की दोस्तों जो डाउनलोड लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी।
वहाँ से डाउनलोड करोगे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलेंगे, लाइक पंद्रह सौ रुपये तक का साइनअप बोनस आपको मिलेगा, ठीक है, और कैश बोनस आपको मिलेगा, एक्स्ट्रा कैश आपको मिलेगा। तो उन सभी चीज़ों का आप फायदा उठा सकते हो। माई इलेवन सर्कल की डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। अब दोस्तों ये तो हमने बनानी है कुछ नॉर्मल टीम्स अपनी टीम के लिए, ठीक है। अब हमको बनानी है थोड़ी स्पेशल टीम्स। अब अपन आते हैं नेक्स्ट स्ट्रेटेजी के ऊपर, जिसमें हम क्या बात करेंगे आपको पता है। सबसे पहले तो हम एक टीम को जिताएंगे भाई। हमने माना कि जैसे लेट्स सपोज इस मैच में अपनी जो आरसीबी है वो जीत गई और अच्छे से जीत गई। अब देखो अगर मैं मानूं कि आरसीबी वन साइडेड जीत गई, एक तरफा जीत गई, तो आरसीबी के बैट्समैन और आरसीबी के बॉलर्स दोनों को अच्छा परफॉर्मेंस करना पड़ेगा। एकदम सिंपल सी बात है, मैं कुछ ज़्यादा कठिन बात आपको बता ही नहीं रहा। तो आरसीबी के जो बैट्समैन है दोस्तों, टॉप ऑर्डर बैट्समैन, उन दोनों को सबसे पहले तो मैं अपनी टीम में उठाऊंगा, Faf du Plessis and Anuj Rawat. दोनों को अपनी टीम में रख लिया भाई, और दोनों के दोनों अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं। अनुज रावत ने भी पिछले मैच में काफ़ी अच्छी पारी खेली थी अपनी टीम के लिए, तो अपनी एक दो ग्रैंड लीग की टीम में तो अनुज रावत का रहना बनता है, ठीक है। ये मैंने उठा लिया। अब दोस्तों मैंने ये माना कि यार इन दोनों ने इतनी अच्छी पारी खेली इस मैच में कि इनका विकेट ही चेन्नई सुपर किंग्स के बॉलर नहीं ले पाए। ऐसा हो सकता है ना कि वो कि पिछले मैच में भी आपने देखा होगा सीएसके के जो बॉलर थे वो विकेट नहीं निकाल पाए रहे थे, हो सकता है इस मैच में भी नहीं निकालें। तो अपने को क्या करना है कि चेन्नई सुपर किंग्स के बॉलर अपनी टीम में रखना ही नहीं है। अपने को जो बॉलर उठाने वो उठाने आरसीबी के। तो आरसीबी के हर्षल पटेल तो खैर खेलेंगे नहीं, नीचे से आपके पास सिराज का ऑप्शन है, इन्हें अपनी टीम में उठाऊं। कोल है आपके पास चॉइस, लेकिन यार कोल को पता नहीं क्यों मेरा मन नहीं कर रहा उठाने का, ठीक है। आप अगर एक आधी टीम में उठाना चाहो तो उठा सकते हो, बाकी वानिडू हसरंगा, डेविड विले तो अपनी टीम में रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। अगर कोल को उठाना चाहो उठा सकते हो, लेकिन मेरा मन सिंपल ही बताऊं तो नहीं कर रहा। इससे अच्छा तो आप चाहे से एक सीएसके का ऑलराउंडर उठा लो जो कि आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों के साथ पॉइंट दे सकता है। लेसे कि रविंद्र जडेजा मैंने उठा लिया, ठीक है। और एक बैट्समैन और उठा लो फिर आरसीबी का चाहे से, क्योंकि अपने पास उठाने की चॉइस है, तो लेट से कि विराट कोहली को मैंने अपनी टीम में उठा लिया है, ठीक है दोस्तों। अब जो बचे हुए प्लेयर हैं, मैंने सेवन प्लेयर्स अभी तक अपनी आरसीबी के उठा लिए हैं, तीन एक प्लेयर जो है सीएसके का उठा लिया, और जो बचे हुआ तीन प्लेयर है वो अपने को सीएसके के उठाने हैं। तो सीएसके के ऐसे प्लेयर उठाओ जो कि आपको पॉइंट दे सकते हैं, लाइक महेंद्र सिंह धोनी, ठीक है। मैंने आपको सुबह वाले वीडियो में बताया था कि क्यों माही भाई इस मैच में अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, क्यों इनको अपनी टीम में आपको रखना चाहिए, ठीक है। गायकवाड़ को खतरा है भाई, रोबी उथप्पा को आप उठा सकते हो, रोबी उथप्पा एक अच्छी चॉइस बन जाते हैं। और बॉलिंग सेक्शन से आपको एक प्लेयर उठाना पड़ेगा, तो उठा लो यार, किसी को भी उठा लो। लेट से कि आपने क्रिस जॉर्डन या फिर डीजे ब्रावो में से किसी एक को, डीजे ब्रावो एक ठीक चॉइस रह जाते हैं, ठीक है। तो इनको मैंने अपनी टीम में पिक कर लिया। ये हो जाता है आपका नेक्स्ट कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग का। इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन आपके लिए एक तो ये तीन चॉइस बन जाती हैं। ये तीनों ही क्यों बनती हैं? क्योंकि यार हमने माना है कि ये तीनों बैट्समैन ही आरसीबी की नैया जो है पार लगवाएंगे, ये तीनों अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे। तो इन तीनों के कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको कैसे बनाना है? पहली टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन, दूसरी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन, तीसरी टीम में लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन, ऐसे कर करके आपको रोटेट कर करके दो से तीन कॉम्बिनेशन इन प्लेयर के साथ भी बनाने हैं। देखो तीन टीम आपके साथ पहले तैयार हो चुकी थी, तीन टीम में मान रहा हूँ कि यहाँ से तैयार हो गई है, तो ऑलरेडी छह टीम आपकी तैयार हो चुकी है, ठीक है। आपको एक एक चेंज करने करते जाना है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। जैसे पहली टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन इसे बनाया, फिर दूसरी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन इन दोनों को तो बनाया, लेकिन एक चेंज भी अपनी टीम में कर दिया, जैसे कि डीजे ब्रावो की जगह आपने तुरंत ही क्रिस जॉर्डन उठा लिया, ठीक है। ऐसे थोड़े बहुत चेंज आपको करते जाने हैं। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट टीम रहेगी उसमें आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
इस बार आपको क्या करना है कि या तो आप मान सकते हो कि चेन्नई सुपर किंग्स से वन साइडेड विन करेगी, या फिर आप आरसीबी की बैटिंग लाइनअप में ही थोड़ा डीप जा सकते हो। जैसे कि मैंने अनुज रावत को अपनी टीम में उठाया, फाफ डु प्लेसी, विराट कोहली को उठाया, और जो नंबर चार पर इनके बैट्समैन आएंगे ग्लेन मैक्सवेल, उनको भी अपनी टीम में उठा लिया, ठीक है। ग्लेन मैक्सवेल के हालांकि इस मैच में परफॉर्म करने के चांसेस थोड़े कम है, लेकिन फिर भी उठा लिया। और इनको दोस्तों जो परेशान करते हैं उनको मैंने अपनी टीम में उठाया, जैसे कि रविंद्र जडेजा, मोइन अली, मोइन अली के इस मैच में परफॉर्मेंस करने के थोड़े से चांसेस कम हो सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा हमने उठा लिया। अब देखो आरसीबी के चार बैट्समैन उठाए हैं, मतलब कि दो का विकेट कम से कम जाना चाहिए, और दो का विकेट जाने के लिए मैंने रविंद्र जडेजा और मोइन अली को वैसे तो उठा लिया है, और जिसको आप उठाना था उठा सकते हो। आरसीबी का बैट्समैन अपने को दिनेश कार्तिक चाहिए नहीं, टॉप फोर अपन ने ऑलरेडी ले लिए। सीएसके का दुबे अपन उठा सकते हैं, अच्छी परफॉर्मेंस कर सकता है भाई, दुबे काफ़ी अच्छी चॉइस है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन अपने को उठाना है, तो बॉलिंग में एक तो जैसे कि मान लो कि डीजे ब्रावो उठा लिया एक, अब सीएसके के बॉलर नहीं उठाने, आकाशदीप उठा लिया, एंड ले से कि इस टीम में हमने सिद्धार्थ कौल को ट्राई कर लिया, कहाँ गया वो, ठीक है। एक टीम में सिद्धार्थ कौल को भी ट्राई कर लिया, ग्रैंड लीग की टीम है भाई, थोड़ा बहुत रिस्क लेना बनता है। उसके अलावा जो एक प्लेयर बचा है वो आप हसरंगा विल्ले जिसको भी ट्राई करना चाहो कर सकते हो। मैं फिलहाल के लिए अंबाती रायडू के साथ जाना चाहूँगा, इस बंदे को भी मैंने अभी तक अपनी टीम्स में ट्राई नहीं किया था, और अंबाती रायडू भी एक काफ़ी अच्छे चॉइस है, ठीक है। कैप्टन और वाइस कैप्टन इस टीम में दोस्तों आप एक काम करना, एक टीम में ग्लेन मैक्सवेल को बना देना, हमने बहुत सारी टीम में इन्हें रखा नहीं है, इस टीम में रखना है तो थोड़ा सा और रिस्क ले लेते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हें बना देना। उसके अलावा आपके पास कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेज अंबाती रायडू हैं, ठीक है, और विराट कोहली हैं, ये सब आप कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेज बना सकते हो। और इस इन ग्यारह प्लेयर से भी दोस्तों आप आराम से अपने तीन से चार कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो आ, मैं सोच रहा हूँ कि दस टीम आपकी ऑलरेडी बन जानी चाहिए वैसे तो, लेकिन ध्यान रखना दोस्तों ये जितनी भी टीमें बन रही हैं ना धीरे धीरे, इनको एकदम डिट्टो कॉपी करके अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन मत कर लेना, क्योंकि इनमें अपडेट होने वाले हैं, ठीक है। टॉस के बाद इनमें अपडेट होंगे, कुछ प्लेयर्स चेंज करेंगे, तो उनके बारे में आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म किया जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन करके रख लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। दूसरी बात दोस्तों देखो यार, आपने हमारा इतना वीडियो देख लिया, मतलब डेफिनेटली वीडियो पसंद आ रहा है, और पसंद आ रहा है तो भाई पीछे मत रहो, दिल जो कह रहा है वो करो, यानी कि वीडियो को लाइक फटाफट से आपको करना है। मेरे को तो अच्छा लगेगा ही लगेगा, देखो मेरे को मोटिवेशन मिलेगा तो आपका भी प्रॉफिट अच्छा खासा मैं करवाऊंगा, आपके लिए बेटर से बेटर टीम, बेटर से बेटर कंटेंट लेके आऊंगा। फाइव थाउजेंड लाइक्स इस वीडियो पर कंप्लीट करना है, जिसने नहीं किया हो कर लेना। अब दोस्तों आपको क्या करना है, देखो दस टीम तो ऑलरेडी आपकी बन चुकी है। नेक्स्ट आपको टीम बनाने के लिए क्या करना है, मैंने अभी तक जो पिछली छह सात टीम बनाई है वो एक कॉन्सेप्ट मान के बनाई है। कॉन्सेप्ट क्या माना था कि भाई आरसीबी की टीम ये वाला मैच जीत जाएगी, सिंपल ये माना था हमने, कोई बात नहीं है। इस बार आपको क्या करना है, अगली जो आपकी पांच से छह टीम बनेगी उसमें आपको मानना है कि भाई चेन्नई सुपर किंग्स इस वाले मैच को विन करेगी, ठीक है। और आपको कुछ भी नहीं करना, आपको सिंपल जो आरसीबी की टीम जीतने पर मैंने अपनी नई नई स्ट्रेटेजी लगाई, पहली टीम में ओनली ओपनर रखे, ठीक है, उसके बाद नंबर तीन वाला प्लेयर रखा विराट कोहली रखा, उसके बाद टॉप फोर रखे सीएसके के किस तरीके से बॉलर उठाए, वो सारी की सारी स्ट्रेटेजी आपको आरसीबी के लिए लगा देनी है। सिंपल, आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक है। मैं आपको बना के नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा आपको भी अपना दिमाग जब आप लगाओगे तो आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा और आपका आगे जो है आपको एक्सपीरियंस मिलेगा ग्रैंड लीग की टीम बनाने का, ठीक है। तो आप ये कर देना, सीएसके के लिए आपको बनाना है, आरसीबी के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बना के दिखा दिया है।
और अब आगे जो है मैं मान रहा हूँ कि 15-16 टीम जब आपकी बन चुकी हैं तो एक दो टीम में आपको और बना के दिखा देता हूँ। अच्छा दोस्तों, जिसने भी यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि ऐसे ही आपके पास सारे वीडियोस पहुंचते रहेंगे, तो ऐसे ही आपकी जो विनिंग है, आपका जो प्रॉफिट है वो कंटिन्यू रहता रहेगा, ठीक है। तो जिसने भी नहीं किया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। साढ़े तीन लाख लोगों से ज़्यादा लोग अपन से जुड़ चुके हैं। दोस्तों देखो, बात करते हैं हम एक बार वापस अपनी नेक्स्ट टीम की। सोलह टीम बन चुकी हैं, कुछ टीम्स आपको और बना के दिखाते हैं। तो सबसे पहले अपनी जो दो टीम मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ वो होने वाली है अनएक्सपेक्टेड टीम। अब किसी के दिल में अगर सवाल आए भाई अनएक्सपेक्टेड टीम क्या है, तो देखो यार आखिरकार है ये क्रिकेट ही, ठीक है। क्रिकेट का कोई भी मैच अनएक्सपेक्टेड जा सकता है, कभी भी किसी भी तरीके का रुख वो ले सकता है। इसलिए अपनी ग्रैंड लीग की जब आप टीम्स बनाओ तो आपको एक से दो अनएक्सपेक्टेड टीम हमेशा रखनी चाहिए, ताकि अगर मैच अनएक्सपेक्टेड हो भी जाता है तो वो जो अनएक्सपेक्टेड टीम है ना वो आपको जितवा दे, वो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट करवा दे। तो अनएक्सपेक्टेड टीम में आपको क्या करना होता है, वैसे प्लेयर्स अपनी टीम में सिलेक्ट करने होते हैं जिनको आपने अभी तक जितनी भी टीम बनाई है उनमें बहुत कम सेलेक्ट किया है, ठीक है। ऐसे प्लेयर आपको अपनी टीम में सेलेक्ट करने हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपको अपनी टीम में अनुज रावत को रख लेना है, माही भाई और दिनेश कार्तिक को हम ऑलरेडी बहुत सारी टीम्स में रख चुके हैं, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में आपको आना है, बैटिंग सेक्शन में गायकवाड़ को हमने बहुत कम टीम्स में रखा है, दुबे को हमने कम टीम में रखा है, और ऊपर से एक प्लेयर और उठा लो लाइक लेट से कि उथप्पा, रायडू, इन सबको हमने बहुत कम टीम्स में रखा है, ठीक है। बाद में बात करते हैं, ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं। हमने दोस्तों प्रीटोरियस को बहुत ही ज़्यादा कम टीम में रखा है, विल्ली को काफ़ी ज़्यादा कम में, शहबाज अहमद को कम टीम में रखा है। फिर यहाँ से आने के बाद हमने मोहम्मद सिराज को भी कम टीम में रखा है, उसके अलावा आकाशदीप को रखा है, चौधरी को हमने बिल्कुल कम टीम में रखा, कोल को हमने बिल्कुल कम टीम में रखा, ठीक है। और अपने को प्लेयर उठाने तो यहाँ से लेट से अंबाती रायडू और रोबी उथप्पा दोनों को उठा लिया, ठीक है। ये आपका हो जाता है combination number one unexpected team. इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन दोस्तों आपको कुछ ही नहीं करना, वैसे प्लेयर बना देना है जो कि अच्छा पोटेंशियल रखना है, जैसे कि गायकवाड़ हो गया, उसके अलावा पोटेंशियल अंबाती रायडू में काफ़ी अच्छा है तो इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों आप अपनी टीम में चेंज करो, अपना कॉम्बिनेशन नंबर टू बनाओ अनएक्सपेक्टेड टीम का, तो उसमें उथप्पा को ड्रॉप कर दिया और लेट से कि यहाँ से माही भाई को पिक कर लिया, यहाँ से अनुज रावत को ड्रॉप कर दिया, यहाँ से लेट से कि फाफ डु प्लेसी को पिक कर लिया, यहाँ से लेट से कि शहबाज अहमद को ड्रॉप कर दिया, यहाँ से मोइन अली को पिक कर लिया, और यहाँ से आपको क्या करना है कि लेट से कि सिराज को ड्रॉप कर दिया और आकाशदीप को पिक कर लिया, चौधरी को ड्रॉप कर दिया, यहाँ से हमने क्रिस जॉर्डन को पिक कर लिया, मतलब कि पूरी टीम को आपको हिला के रख देना एक तरीके से, और वो ही हमने अभी तक किया है, ठीक है। ये हो जाता है अपना next combination unexpected combination number two. इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन वही बात है, जिन भी प्लेयर्स में पोटेंशियल है उनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, ठीक है। और अपनी शायद अठारह उन्नीस बीस टीम तैयार हो चुकी है, एक आधी टीम जो है टॉस होने के बाद मैं आपके लिए अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, तो अपनी ग्रैंड लीग का पूरा जो कोटा है वो तैयार हो चुका है। बाकी दोस्तों जैसा कि आपको मैंने बता दिया कि अपनी टीम्स में जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट्स होंगे, वो आपके साथ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करूंगा। उसकी लिंक जो है टेलीग्राम चैनल की आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो अपना ऑलमोस्ट खत्म हो ही गया है, तो एक काम करना, फटाफट से जाके टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, आपका बहुत सारा फायदा वहां पर हो जाएगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान।